मुख्यमंत्री प्गवंत्स सिंग मान वल्लों चिटफंड कंपनी पल्ज ग्रुप दी जांच करन दे हुकम जारी कार दिते गएने अते गरीब लोकां दी हक हलाल दी कमाई उना नूँ वापस दवाउन दे लई लगातार यतन कीते जारेने इस तो पहला आमादमी पार्टी दे विदायक ब्रिंदर कुमा गोयल ने साफ शब्दां विच कह दिता सी कि सरकार वल्लों किसे वी प्रिस्ट उद्योग पती जां अधिकारी नूँ बक्षया नहीं जावेगा आते करोडा लोका नूँ ठगी दा शिकार बना उनवाली पल्ज कंपनी दे खिलाफ बंदी कारवाई किती जावेगी उना द जल्द ही उना स्यासी लीडरां जां अधिकारियां किलाव भी कारवाई किती जावेगी जिना वल्लों पंगू दी प्रोपटी अटैच होनतों बाद भी खरीदों फ्रोकत किती गई है परल कंपनी ये अजदी नहीं है ये पिछले सत्त अठ साल तों परल कंपनी ने लोकाने पैसे दबले ते खासत दौरते लेरे हलके दा धड़बे हलके दा ए लोगता करों बे कर करते काई लोकाने जमीना बेजके पैसे इना जलाते सो ये बहुत बड़ा फराड होया सी पर पिछ्रियां सरकाराने किता कुछ नहीं गल्ला कर दिया रहे साधी सरकारा हुनते एस जिना अधा मालक सी उनुं महारास्ट्र दों लें अंदा फड़के वेठे जेल दे बीच्छे व अनुं लेंदा है वो भी सारा चेक किता जा रहे है कि फराड होन तो बाद के जमीना ने अटैच भी होन जाए पर वो सेल भी होगी है तो किदी मिली पो गद्यना लहन जाने केडे स्यासी लोकाने ग्यान सा गरबार के काले जावते ना करा ले एदी सारे नी जाच किती तो हानु एते दास दईए कि पल्ज कंपनी दे मालक निर्मल सिंग पंगू इसवेले जेल दे विच बांदने अते मिली जानकारी दे मुताबक पल्ज कंपनी दे मालक निर्मल सिंग पंगू ने करीब 6 करोड़ तों वी ज्यादा लोका नाल ठगई किती सी। जिन्ना वल्लों अपने खुनपसी ने दी कमाई पल्ज कंपनी दे विच लगाई सी। इस दे नाल ही इस कंपनी दे 60 लकतों ज्यादा एजन्ट सन जिनना वल्लों लोकां दा पैसा इस कंपनी दे विच इन्वेस्ट कीता गया सी तेहुन एक वार फिर एहे मामला सुर्कियां दे विच ओदों आ गया जदों लहरा गागा तों आमादमी पार्टी दे विदायक ब्रिंदर कुमार गोयल ने एहे मुद्दा चक्या आते उस तों बाद मुख मंतरी पगवन्त सिंग मान वल्लों इस दे जांच दे हुकम दे दि ते गए ने बियरो रिपोर्ट एवी न्यूज पंजाबी